दोस्तों बुद्वार को इतिहास रचे जाने का कभाब बना कॉलकॉता जब कॉलकॉता मैट्रों के रेक में मद्दे कॉलकॉता में एस प्लेनेट को प्रतिस्टित हावडा स्टेशन से जोगने वाले मार्व में हुगली नदी के पानी के नीचे सुरंग के जरिये एक सफल बरिक्षन को अंजाम दिया ट्राइल रन के दौरान कॉलकाता मैट्रों के केवल वरिस्ट अधिकारी और चुनिंदा इंजिनियर ही ट्रेन में सवार थे ये देश के इतिहास में पहली बार हुआ दूस्तो वीडियो में आगे पढ़ने से पहले प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे और वीडियो को लाइक करना ना भूले देश में पहली बार मेट्रों नदी में बने सुरंग में हुगली नदी के नीचे से होती हुई कॉलकोता से हावडा पहुंची इन एतिहासिक पलों के गवा बने कुछ अधिकारी और इंजीनियर इस एतिहासिक घटना के विशे में मेट्रों के जीम पुदै कुमार रेड़ी के अनुसार इसी साल से इस रूट पर सेवाय सुरू हो जाने की उमीद है सेवाय सुरू होते ही हावडा देश का सबसे गहरा मेट्रो स्टेशन बन जाएगा सता से 35 मेटर नीचे हावडा से एस्प्लेनेट तक का मार्ग लगभग 48 किलो मेटर लंबा है जिसमें से 520 मेटर हुगली नदी के नीचे सुरंग के जरिये होगा सुरंग पानी के सता से 32 मेटर नीचे है इस सुरंग की पूरी लंबाई 10.8 किलो मेटर अंडर ग्राउंड है नदी के नीचे मेट्रो के लिए दो सुरंगे बनाई गई है यह है इस्ट वेस्ट मेट्रो का प्रमुकाकर्षर है यात्यों के लिए ये एक अलग अनुबब प्रतान करिया क्योंकि वो एक मिनट से भी कम समय में लगवग 10 किलो मेटर तक पानी के नीचे से गुजरेंगे चैनल टनल से गुजरें वाली लंडन और पैरिस के बीच यूरो स्टार ट्रेनों की तरहां ही कॉलकाटा में मेटरो की इन सुरंगों को बनाया गया है 1980 के दसक में भारत की पहली मेटरो का हिस्सा कॉलकाटा में बना था अब पहली बार नदी के अंदर सुरंग भी यहीं बनी है नदी के नीचे सुरंग बनाना चुनोती था, पानी की जकड़न, वाटरपूफिंग और गास्केट की डिजाइनिंग प्रमुख मुद्दे थे सुरंगों को 120 साल तक सेवा के लिए तयार किया गया है, पानी की भून भी इनमे प्रवेस नहीं कर सकती सुरंगों के कंक्रीट के बीच में हाइड्रो फीलिक गास्केट है, अगर पानी सुरंग के अंदर आता है तो गास्केट खुल जाएंगी, अगले कुछ महिनों में एस्प्लेनेट हावडा मैदान, खंड पर विस्तारित परिक्षणों में दो ट्रेनों का उप्योग किया जा करने के लिए सुरक्षा मंजूरी मिलने की उम्मीद है, दोस्तो आज के वीडियो में इतना ही मिलते हैं, अन्य वीडियो में, जय हिं, जय भारत!